नमस्ते दोस्तों, चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम उस वायरल सनसनी के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसने कॉमेडी की दुनिया में धूम मचा दी है, Naman arora. आपने उन्हें samay raina के शो इंडियाज गॉट लेटेंट में देखा होगा,
जहां उन्होंने अपने शानदार कॉमिक टाइमिंग और अनोखी मावल शायरी से सबको प्रभावित किया। नमन की कॉमेडी और क्रिएटिविटी का अनोखा मिश्रण उन्हें दर्शकों के दिलों में एक खास जगह दिला चुका है। samay raina के शो में उनकी मावल थीम वाली शायरी तो बहुत ही अमेजिंग थी।
तो बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम जानेंगे कि Naman arora को कॉमेडी की दुनिया में उभरता हुआ सितारा क्यों कहा जा रहा है।
Naman arora, जिनका जन्म 25 दिसंबर 1995 को अंबाला, हरियाणा, भारत में हुआ, ने अपने वर्सेटाइल एक्टिंग स्किल्स के साथ एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में तेजी से नाम कमाया है। जगन्नाथ और पूर्वी की दोस्ती अनोखी ईयर 2022 और काटेलाल एंड सन्स ईयर 2020 जैसे पॉपुलर टीवी शो के साथ साथ बॉलीवुड फिल्म जुग जुग जियो ईयर 2022 में उनकी भूमिकाओं के लिए उन्हें सबसे अधिक जाना जाता है। samay raina के शो इंडियाज गॉट लेटेंट में उनकी हालिया उपस्थिति, जहां उन्होंने अपने कॉमिक एक्ट और मावल पर शायरी से धूम मचा दी, ने उन्हें एक उभरते हुए सितारे के रूप में और भी मजबूत किया है।
नमन की कॉमेडी और चार्म का अनोखा मिश्रण दर्शकों को मंत्रमुग्ध करता है और उन्हें एंटरटेनमेंट की दुनिया में अपनी खास जगह बनाने में मदद करता है। हाल ही में नमन ने इंडियाज गॉट लेटेंट शो में अपने शानदार स्टैंड अप एक्ट से जजों को हंसी से लोटपोट कर दिया।
उनकी परफॉर्मेंस इतनी इंप्रेसिव थी कि खुद samay raina, जो कि एक फेमस कॉमेडियन और शो होस्ट हैं, ने नमन को सितंबर में मुंबई में अपने स्टैंड अप शो के लिए ओपनिंग करने का इनविटेशन दिया। जैसे ही उनके एक्ट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, फैंस ने पाया कि नमन सिर्फ एक टैलेंटेड कॉमेडियन ही नहीं, बल्कि एक प्रोफेशनल एक्टर भी हैं, जिन्होंने वरुण धवन और राजकुमार राव जैसे बड़े स्टार्स के साथ काम किया है।
इंडियाज गॉट लेटेंट में अपनी परफॉर्मेंस के दौरान नमन ने अपनी तीखी चुटकियों और मजेदार पंचलाइन से जजों को हंसी से लोटपोट कर दिया। उन्होंने एक शर्मीले, स्टेज शाई व्यक्ति का किरदार निभाया जो इंग्लिश भाषा में संघर्ष करता हुआ प्रतीत होता है, जिसने उनके एक्ट में और भी मजा जोड़ा।
कई दर्शकों ने तो ये तक मान लिया था कि वो ऑटिज्म से ग्रसित हो सकते हैं, लेकिन बाद में ये भी समझ में आया कि यह सब उनके शानदार एक्टिंग का हिस्सा था। नमन का फिक्शन और रियलिटी के बीच की सीमाओं को धुंधला करने का स्किल उन्हें कॉमेडी की दुनिया में एक अनूठी टैलेंट बनाता है। हाल ही में Naman arora ने mister and Mrs Mahi film में भी एक्टिंग किया, जहां उन्होंने जाह्नवी कपूर और राजकुमार राव के साथ स्क्रीन शेयर की। उनके फैंस बेसब्री से उनकी अगली प्रोजेक्ट का इंतजार कर रहे हैं, जो कि एक वेब सीरीज है। हालांकि उन्होंने अभी तक इसका नाम जाहिर नहीं किया है। लोग उनके एक्ट और कॉमिक टाइमिंग को खूब पसंद कर रहे हैं और प्रशंसा की बौछार ट्विटर और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर देखने को मिल रही है।
अंत में ये साफ है कि Naman Arora एक मल्टी टैलेंटेड परफॉर्मर हैं जिनके पास एक बड़े कॉमिक स्टार बनने की पूरी क्षमता है।
अपनी शार्प विट, बेहतरीन टाइमिंग और ऑडियंस को अपने एक्टिंग और कॉमेडी दोनों से इम्प्रेस करने की स्किल के साथ नमन निश्चित रूप से वो कलाकार हैं जिन पर नजर रखनी चाहिए। अगर आपको उनका ये सफर पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि उभरती टैलेंट्स पर और भी शानदार कंटेंट आप तक पहुंचता रहे। नमन पर नजर बनाए रखें, वो अभी बस शुरुआत कर रहे हैं। तो दोस्तों, अब इस वीडियो को यही खत्म करते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।